अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और मेरे इस वीडियो को शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया।
नेक्स्ट वाला Alphabet है आओ। ब्रिटिश वाले इसको पढ़ते हैं आओ आओ। ये दो वाउल साउंड्स हैं, आओ। जबकि अमेरिकन पढ़ते तो दो वाउल साउंड्स ही हैं, लेकिन उनकी फर्स्ट वाली साउंड और है। अमेरिका वाले पढ़ते हैं ओ ओ।
यहाँ पे एक बात आपने नोट करनी है कि ऑनलाइन ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के मुताबिक ब्रिटिश और अमेरिकन दोनों ही ओ की साउंड को हर जगह पे आओ पढ़ते हैं, आओ। जबकि ऑनलाइन कैम्ब्रिज इंग्लिश डिक्शनरी ने बहरहाल इन दोनों साउंड्स का तज़किरा किया हुआ है। अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हमने इस साउंड को कैसे पढ़ना है, आओ पढ़ना है या ओ पढ़ना है।
नेक्स्ट वाला Alphabet है पी। जब हम इसको अदा करने की कोशिश करते हैं तो अपने मुंह के अंदर हवा को रोकते हैं, अपने मुंह को ओपन करके हवा को बाहर आने देते हैं, तो एक एक समझे हल्का सा धमाका होता है, फ फ। तो जब भी इसको एज ए Alphabet पढ़ना है तो इसको पढ़ना है फी फी, हल्का सा फ, फी। नेक्स्ट वाला Alphabet है क्यू। इसमें भी क्योंकि शुरू में ख की साउंड आई हुई है, इसको भी थोड़ा सा एस्पिरेट करना है, यानी क नहीं कहना, ख कहना है। क्यू की बजाय क्यू क्यू। आगे है Alphabet आ। ब्रिटिश इसको पढ़ते हैं आ, अमेरिकन पढ़ते हैं आर आर। वाउल साउंड ऐसी साउंड होती है जिसमें कि जिसमें हम अपने सीने से आने वाली हवा के रास्ते में रुकावट नहीं डालते, जबकि कॉन्सोनेंट साउंड ऐसी होती है कि जब हमारे सीने से हवा बाहर आ रही होती है तो हम कहीं ना कहीं हवा को थोड़ा या मुकम्मल तौर पे रोकते हैं, उसमें रुकावट डालते हैं। तो अगर आपने अमेरिकन एक्सेंट को लेना है तो फिर आप हर जगह पे आर को प्रोनाउंस करेंगे, लेकिन अगर आपने ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करना है तो फिर आपने लफ्ज़ के आखिर पे नहीं पढ़ना और लफ्ज़ के दरमियान में अगर आर के बाद कॉन्सोनेंट साउंड आई हो तो फिर भी नहीं पढ़ना। नेक्स्ट वाला Alphabet है एस, वो हम ठीक पढ़ते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट वाला Alphabet है टी, ये हम पढ़ते हैं टी, ये भी एस्पिरेटेड साउंड है, यानी इसमें भी ठ की साउंड को आपने इंट्रोड्यूस करना है, टी टी। नेक्स्ट वाली Alphabet है यू, ये हम ठीक पढ़ते हैं। नेक्स्ट वाली है वी। ये याद रखना है कि वी का व पढ़ते हुए क्या होना चाहिए कि हमारे हमारा जो नीचे वाला होंठ है वो ऊपर वाले दांतों को टच कर रहा हो, फिर हमने इसको अदा करना है वी वी। मुंह खोल के इसको, इस वाव को नहीं पढ़ना। नेक्स्ट वाला Alphabet है डबल यू, हम इसको पढ़ते हैं डब्ल्यू, डब्ल्यू नहीं है ये डबल यू है, डबल यू। नेक्स्ट वाला Alphabet है एक्स, ये हम ठीक पढ़ते हैं। फिर आता है वाई, ये वाई नहीं होता, ये वाई होता है। अमेरिकन भी वाई पढ़ते हैं, ब्रिटिश भी वाई पढ़ते हैं, हमें भी वाई ही पढ़ना है। अगर इसको हम वाई पढ़ेंगे तो इसका मतलब हम एक वाउल साउंड को दूसरी गलत वाउल साउंड से चेंज कर रहे हैं, तो हमने वाई नहीं पढ़ना, वाई पढ़ना है। लेकिन एक बात याद रखना कि यहाँ पे चूँकि डब्ल्यू आया हुआ है, अब वी और डब्ल्यू दोनों आवाज़ वाओ की ही देते हैं, व, व की, लेकिन दोनों में व की साउंड निकालने में फ़र्क है। वी की जब वाओ की आप साउंड निकालेंगे तो फिर आपका नीचे वाला होंठ ऊपर वाले दांतों को टच करेगा, व, वैन, वैन। दोनों होंठों को आगे को बाहर को निकालना है और करीबन आपका, आपके होंठ दायरे की शक्ल में होंगे, वर्क, वैन, वैन, वर्क, यानी होंठ हमारे आगे को बाहर को निकलेंगे और करीबन ज़ीरो या दायरे की शक्ल बनी होगी हमारे होंठों की जब हम डब्ल्यू की वाओ को पढ़ने की कोशिश करेंगे, वैन, वैन। सबसे आखिरी Alphabet है जेड। जेड पढ़ते हैं बरतानिया वाले, जी इसको पढ़ते हैं अमेरिका वाले। तो ये दोनों तलफ़्फ़ुज़ ठीक हैं। अगर आप जेड पढ़ते हैं तो इसका मतलब आप ब्रिटिश को फॉलो कर रहे हैं, और अगर जी पढ़ते हैं तो इसका मतलब आप अमेरिका को फॉलो कर रहे हैं। मैंने कुछ English Teachers को ये कहते सुना है कि जी वाली साउंड सही है, जेड वाली गलत है। दोनों में से कोई भी पढ़ते हैं तो दोनों ठीक हैं, गलत कोई नहीं है। फ़र्क सिर्फ आएगा कि आप किसको फॉलो कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आज के लेसन के बाद हम सब यानी English Teachers और इंग्लिश स्पीकिंग के जो स्टूडेंट्स हैं या किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स जो इंग्लिश को एज अ सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, हम उसी तरीके से English Alphabet को पढ़ने की कोशिश करेंगे जिस तरह के इंग्लिश डिक्शनरीज में मौजूद है। यानी हम इसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे और जो साउंड्स हम गलत पढ़ रहे हैं उन साउंड्स को बेहतर करने की कोशिश करेंगे ताकि हमारा जो इंग्लिश एक्सेंट है, इंग्लिश का लहजा है, ज़्यादा से ज़्यादा करीब तर होता जाए नेटिव्स के यानी अंग्रेज़ों के, जिनकी मादरी ज़ुबान इंग्लिश है। तो इम्प्रूव your English pronunciation के अगले वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। मेरी बातों को सुनने का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।
अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और मेरे इस वीडियो को शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया।